रीवा शहर में बच्चों को लाने ले जाने के लिए स्कूली वाहनों में निर्धारित नियमों की अनदेखी की जा रही है। कहीं ओवरलोडिंग हो रही है तो कहीं सुरक्षा इंतजामों को नजरअंदाज किया जा रहा है। ये लापरवाही बच्चों पर भारी पड़ती जा रही है। दरअसल स्कूली बच्चों के साथ दरिंदगी सहित अन्य घटनाएं सामने आने के बाद से ही प्रशासन स्तर पर कड़ी गाइडलाइन जारी की गई है। इसका सभी वाहन चालकों को सख्ती से पालन करने की हिदायत दी गई है, लेकिन स्कूल संचालक मनमानी छोड़ने को तैयार नहीं है। आपको बता दें कि स्कूल बसों में क्षमता से अधिक बच्चे बैठाए जा रहे हैं। एक स्कूल वैन में सोलह सीट में बत्तीस बच्चे बैठाए गए, जो खुद स्कूल संचालकों की मनमानी का खुलासा कर रही है। अमूमन ये स्थिति कई स्कूली वाहनों में भी देखने को मिली है। कुछ बसों में फास्टैग बॉक्स नहीं रखे हुए हैं, जबकि यह अनिवार्य रूप से निर्धारित किया गया है। वहीं सफर के दौरान यदि किसी बच्चे को चोट लग जाए तो उसे प्राथमिक उपचार अवश्य मिलना चाहिए। वाहन में आगजनी की घटनाओं को रोकने के लिए अग्निशामक यंत्र रखे हुए थे, लेकिन उसे ऑपरेट करना वाहन चालक को नहीं आ रहा है। पड़ताल में सामने आया है कि नियम कायदे सिर्फ बैठकों में सामने आए हैं, हकीकत बहुत विपरीत है। यातायात पुलिस ने स्कूली वाहन रोके, चेकिंग में सामने आई लापरवाही, ये नियम कायदे हैं।
शासन की जो नई गाइडलाइनें आई हैं, सभी में सी सी टी वी वगैरह होना चाहिए, ड्राइवर वर्दी में हो, पैनिक बटन हो, ओवरलोड ना चले, सीट बेल्ट लगा कर चलें और बच्चों की सुरक्षा पे ध्यान दें। इसके चलते सभी स्कूल बसों की चेकिंग की जा रही है। पहली बार में उन्हें समझाइश देकर छोड़ा जा रहा है। नेक्स्ट इसके बाद उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी।